सखीरी आत्म रोग गुरु लग्यो, या को दारू न मिले तभी। प्रीतम अक्षरतीत, इस नश्वर जगत में आत्मरोग क्या है, उसके ऊपर प्रकाश डाल रहे हैं। महामती जी की आत्मा कह रही है आत्मा रोग वो लग्यो, या को दारू न मिले तभी। आत्म रोग क्या है? पहले तो रोग की व्याख्या समझनी चाहिए। शरीर का रोग क्या है? सामान्य अवस्था से अलग हो जाना। आयुर्वेद कहता है कफ वात पित्त जब विकृत अवस्था में है तो शरीर रोगी होता है। होम्योपैथिक वाले कहते हैं कि शरीर की प्रतिरोधक शक्ति कम हो जाती है तो रोग प्रकट हो जाते हैं। एलोपैथ कहते हैं कि रोग के कीटाणु जब सक्रिय हो जाते हैं तो रोग होता है। सब अपनी अपनी तरह से व्याख्या करते हैं। आत्मा रोग क्या है? आत्म रोग बुरो लग्यो। एक है भव रोग। भव रोग का तात्पर्य क्या है? संसार में जो प्राणी पैदा हुआ है, सुखों की चाहना कर रहा है। हर कोई चार तरह से सुख पर पाना चाहता है। आहार के द्वारा, निद्रा के द्वारा, वंश वृद्धि के द्वारा, प्रतिष्ठा के द्वारा। इसी के लिए तो सब कुछ कर रहे हैं। संसार के जितने सुख हैं, उसको पाँच भागों में बांटा जा सकता है। आँखों से हम सुंदर रूप देख सकते हैं, त्वचा से कोमल स्पर्श का सुख लेना चाहते हैं, नासिका से सुगंध लेना चाहते हैं, जीवा से स्वादिष्ट पदार्थों का सेवन करना चाहते हैं, कान से मधुर ध्वनि सुनना चाहते हैं। पाँच सुख के अलावा छठवां सुख नहीं है। दुनिया के सारे सुख इन्हीं पाँच सुखों में है। आप वैकुंठ में जाइए, स्वर्ग में जाइए, वहाँ भी यही सुख मिलेंगे। क्योंकि इंद्रियाँ बहिर्जगत से सुख को पाना चाहती है, ये प्रकृति का सुख मिलेगा। इंद्रियों से जो सुख मिलेगा, प्रकृति का सुख मिलेगा, माया का सुख मिलेगा। लेकिन क्षणिक माया से क्षणिक सुख ही मिलेगा। आप स्वादिष्ट स्वादिष्ट पदार्थ को जीवा पर रखिए तो कितनी देर के लिए आनंद आएगा? थोड़ी देर के लिए। जैसे अब तो थोड़ा बहुत कुछ परिवर्तन हुआ है, मुझे तो लगता है 28 साल हो गए। गुजरात में कहते कहते सुंदर साथ को, सुंदर साथ जी, यदि आप चितवनी में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो रजोगुणी आहार का सेवन बंद करना पड़ेगा। तीखी तीखी लाल मिर्चें, लहसुन, प्याज, गरम चाय, गरम काफ़ी कम कीजिए यदि छोड़ नहीं सकते तो। लेकिन कितने प्रतिशत ने छोड़ा होगा? अब देखिए, जो सुंदर साथ सरसवा जाते हैं, उनको फीका खाना मिलता है तो पहले बहुत बुरा लगता है, क्योंकि यहाँ तीखी मिर्चें खाने की आदत है। मिर्च में क्या स्वाद है? एक चम्मच मिर्च जीवा पर रख देंगे तो कोई स्वाद है? आप मिठाई स्वादिष्ट लड्डू ही ले लीजिए, लड्डू किससे बना है? शक्कर अलग है, बेसन अलग है, घी अलग है, बस इतना ही तो है। बेसन को जीवा पर रखेंगे कोई स्वाद नहीं, शक्कर को अकेले रखेंगे तो कोई विशेष स्वाद नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा स्वाद होगा। मैं इसकी निंदा नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि स्वादिष्ट से स्वादिष्ट मिठाई को जीवा पर रखे रहिए, निगलिए नहीं, थोड़ी देर के लिए आनंद होगा। किसी से एक मिनट के लिए, आधे मिनट के लिए गले मिलेंगे तो अच्छा लगेगा, लेकिन आप सोचे कि आधे घंटे तक गले मिले रहे तो जिससे मिलेंगे वो भी सोचेगा कि हम कहाँ फंस गए। इस संसार में कोई भी वस्तु लंबे समय तक आपको आनंदित नहीं कर सकती है। सारा संसार नश्वर है, लेकिन यदि इसी में हम सोचे कि सब कुछ यही है तो क्या होगा? इसको कहते हैं भव रोग। देखिए, एक बालक पैदा होता है, किशोर अवस्था को पार करता है, युवक युवक बनता है, वृद्धावस्था में आ जाता है, वह जीव शरीर छोड़ देता है, किंतु क्या उसकी तृष्णा मिटती है? न जीवा की तृष्णा मिलती है, न किसी भी इंद्रिय की तृष्णा नहीं मिट सकती है। और इसके पहले न जाने कितने लाखों बार वो जन्म ले चुका है, पशु पक्षियों में, कीड़े मकोड़ों में, लेकिन उसको यदि भौतिक सुखों से हटाइए तो तड़पने लगता है। इस प्रकरण के बाद एक प्रकरण आता है, दुख रे प्यारे मेरे प्राण को, सो मैं छोड़ियों क्यों कर जाए, जो मैं लिए हुए बुलाए। आप मेहर सागर का पाठ क्यों करते हैं? माया के दुखों को यदि राज्य आपसे छीनते हैं तो आप रोने लगते हैं। वे माया के सुख आपको मिल जाए, इसलिए तो आप मेहर सागर का पाठ करते हैं, इसलिए तो मन्नत मांगते हैं। लालदास जी का सब कुछ छिन जाता है। लालदास जी तो कभी नहीं कहते कि राज जी जो धन आपने ले लिया वो मुझे पुनः वापस दे दीजिए। क्यों? क्योंकि लालदास जी का विवेक जागृत हो चुका था। ये एक भव रोग है। मनुष्य अपने शरीर को बाल्यावस्था से युवावस्था में पाता है, बुढ़ापे में पाता है, शरीर छोड़ देता है, जन्म मरण का चक्र बना रहता है, लेकिन भवरोग इतना प्रबल है, जानते हैं कि मृत्यु पल पल मेरा पीछा कर रही है, बुढ़ापा मेरा पीछा कर रहा है, रोग मेरा पीछा कर रहे हैं, संसार में कष्ट ही कष्ट है, फिर भी कोई संसार को छोड़ना चाहता है? नब्बे वर्ष का भी कोई व्यक्ति होगा और उसको कह दिया जाएगा कि कल तुम्हें मरना है, तो सदमे से भले ही मर जाए, लेकिन कोई भी प्राणी मरना नहीं चाहता। इसको कहते हैं भव रोग। एक है प्रेम रोग। प्रेम रोग किसको कहते हैं? जिसमें प्रेम के सिवा कुछ चाहत ना हो।
आप देखते हैं, आजकल तो मुझे नहीं पता, कुछ समय पहले विदेशों से एक हिप्पी युग चला था। इस्कॉन वालों को, इस जो प्रभुपाद जी ने उन्हीं हिप्पियों को जागृत किया। कैसे? वे हिप्पी शांति की खोज में भारत आते थे, नंग धड़ंग बैठे रहते थे, नशा कर लेते थे, क्योंकि उन्होंने भौतिक सुख इतना भोगा होता है कि उन्हें शांति चाहिए। वे अपने को हिम हिप्पी कहा करते थे। जब कोई किसी की स्मृति में, याद में पागल हो जाता है तो उसको क्या कहते हैं? इसको प्रेम रोग लगा है। लेकिन वास्तविक प्रेम किससे होता है? आत्मा का परमात्मा से। जब आत्मा या हृदय भवरोग ज्ञान का प्रकाश पाकर भवरोग को छोड़कर केवल प्रीतम की चाहना करता है तो उसको क्या कहते हैं? आत्मरोग। शरीर में रोग लगता है तो शरीर जर्जर होता है। आत्म रोग का अर्थ क्या होता है? आत्मा प्रियतम को पाने की चाहत रखती है और उस चाहत में सामान्य अवस्था से अलग व्यवहार करने लगती है, तो उसको क्या कहेंगे? आत्म रोग। सामान्य अवस्था क्या है? जैसे एक गृहस्थी का सामान्य जीवन क्या है? श्री देवचंद जी जब ग्यारह वर्ष के होते हैं, जब भया बरस ग्यारहवां तमन उपजो ये विचार, मैं कौन कहाँ से आईया, कहाँ है मेरा भरतार। लेकिन ग्यारह वर्ष के बच्चे, हर बच्चे के अंदर ये भावना क्यों नहीं आती कि मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, मुझे कहाँ जाना है। सोलह वर्ष की अवस्था में बारात के पीछे चल जाते हैं और छब्बीस वर्ष की अवस्था में चितवनी से साक्षात बांके बिहारी, ये ब्रज बिहारी के रूप में राज्य का दर्शन कर लेते हैं। चालीस वर्ष की अवस्था में साक्षात राज्य को नयनों से देख लेते हैं। क्यों? क्योंकि उनको आत्म रोग लगा था। सारी दुनिया का भी राज देवचंद जी को मिल जाता तो उनसे कहा जाता कि नहीं, बांके बिहारी का ध्यान छोड़ दीजिए, भागवत की कथा छोड़ दीजिए, तो नहीं छोड़ सकते थे। हबसे में इंद्रावती जी की आत्मा अपने प्राणेश्वर को विरह में तड़प करके पुकारती है। जो दंड मिलना था वो तो मिल ही गया था, कुछ नहीं होना था, लेकिन हृदय रुदन कर रहा है। किसके लिए? जिसको उसने अपना हृदय सौंपा है वह हृदय व्यथित है कि मैंने तो ये कुछ किया नहीं, मैं तो सुंदर साथ की सेवा करना चाहता था और मेरे ऊपर यह आरोप लगा दिया गया कि मैंने धन लिया है राजा का। अब परिणाम क्या होता है? विरह के आंसू फूटते हैं। विरह की ज्वाला में अक्षरातीत को स्वयं आना पड़ता है। युगल स्वरूप सामने प्रत्यक्ष दर्शन देते हैं, उनके धाम हृदय में विराजमान होकर लीला प्रारंभ कर देते हैं।
सब तन विरह खाया गल गया लोहु मांस। विरह क्या करता है? शरीर को जर्जर कर देता है। प्रेम क्या करता है? यदि आप संसार को चाहते हैं तो वो क्या बन जाएगा? भवरोग। यदि आप राज्य को चाहते हैं तो वह क्या होगा? आत्मरोग। सामान्य रूप से रोग का अर्थ क्या होता है? उल्टा कर देने वाला। लेकिन यहाँ रोग का अर्थ, आत्म रोग का अर्थ क्या होगा? आत्मा की तल्लीनता राज्य में बढ़ जाए, इसको आत्म रोग कहते हैं। आपको बुखार का रोग हो जाएगा तो शरीर को जर्जर कर देगा, मृत्यु तक ला सकता है। लेकिन आत्म रोग लग जाएगा तो आपकी आत्मा को आपका प्राणेश्वर मिल जाएगा, आपके धाम हृदय में बैठ जाएगा। ये लाभ का सौदा है। प्रेम का रोग लग जाएगा राज्य से तो परिणाम क्या होगा? आप प्रीतम को बस में कर लेंगे। तभी तो इंद्रावती जी ने क्या कहा था कि राज्य मुझे अच्छी तरह से जानते हो। और सब सुंदर साथ को चुनौती देकर कहती हैं कि प्रेम तड़ा पंजरा मैं घालू हूँ थू साखने द्राख। राज्य आपके आपको मैं प्रेम के पिंजड़े में कैद कर लूँ, हूँ थू साखने द्राख, आपको नीले पंखों वाला तोता बना लूँ और स्वयं अंगूर बन जाऊँ ताकि आप मुझे खा लो। ये कौन कौन बोल रहा है? प्रेम की भाषा बोल रही है। महामती जी के हृदय से जो प्रेम की भाषा निकलेगी वो ऐसी निकलेगी। तो महामती जी की उस अवस्था को क्या कहेंगे? ये प्रेम रोगी की अवस्था है। भव रोगी कौन है? जो संसार के सुखों को सर्वोपरि मानता है वो भव रोगी है। प्रेम रोगी जो केवल राज्य के प्रेम के आगे संसार को तिनके के समान समझता है वो प्रेम रोगी है। आत्मरोगी कौन है? जो राज्य के प्रेम में अपनी आत्मा को इस तरह से समर्पित कर देता है कि केवल उसी की चाहत बनी रहती है। तभी तो महामती जी की आत्मा कह रही है, सखीरी आत्म रोग बुरो लगियो या कुदारो न मिले तभी। इस आत्म रोग की न कोई दवा है न कोई वैद्य है। आत्म रोग की दवा कौन देगा? वैकुंठ में नहीं है, स्वर्ग में नहीं है, चौदह लोक के विद्वानों के पास नहीं है। आत्मा का मूल स्वरूप है परात्म। संसार को तो पता ही नहीं परात्म क्या है। इस सृष्टि को बनाने वाले आदि नारायण की परात्म भी तो सबलिक के स्थूल में अव्याकृत के महाकारण में है। आदि नारायण को खुद पता नहीं कि मेरी परात्म क्या है। तो आदि नारायण के संकल्प से पैदा हुए सृष्टि में, ब्रह्मांड में जो भी त्रिदेव हैं, वो आत्मरूप की दवा कहाँ से लाएँगे? निराकार के अंदर वो दवा नहीं मिलेगी, बेहद मंडल के अंदर वो दवा नहीं मिलेगी। इस आत्मरोग की दवा तो केवल एक अक्षरातीत के पास है। महामती जी की आत्मा कहती है कि मेरे आराध्य, मेरे प्राणेश्वर, मुझे यह आत्मरोग आपने दिया है, मेरी आत्मा केवल आपको चाहती है। और इस रोग की दवा इस सृष्टि में नहीं है, बेहद मंडल में नहीं है, वो तो केवल मूल मिलावे में है। मूल मिलावे की क्या है? ये वाणी। वाणी में एक चौपाई आती है, ये देखो एक गुण भव औषधि। ये तो ये वर्णन तो वृक्ष की शोभा का, वहाँ का चकला मंदिर की शोभा का वर्णन है, लेकिन वाणी के संबंध में कहा है कि धाम से लाई तारतम करी ब्रह्मांड में रोशनाई। ऐसा दारू लाए मसीह जैसे मुर्दे भी जीवित हुए। सतगुरु धन देवचंद जी ऐसा तारतम रूपी औषधि लाए हैं जिससे मुर्दे जीवित हो जाएँ। मुर्दे जीवित होने का तात्पर्य क्या है? एक सामान्य प्राणी संसार के सुखों की चाहत लगता है, वो शरीर को ही सब कुछ समझता है, लेकिन तारतम ज्ञान का प्रकाश मिल जाए तो वो क्या देखता है? यह संसार स्वप्नवत है, यह स्वर्ग भी सपने का है, वैकुंठ भी सपने का है, निराकार ही तो सपना है, निद्रा का रूप है। उस निराकार से जिस तरह से नींद से सपना प्रकट होता है, जागृति में सपना नहीं आता, जागृति में केवल विचार आते हैं। नींद आने पर सपना आता है, उसी तरह से निराकार माया की उत्पत्ति होने पर यह सारा संसार पैदा होता है, वैकुंठ पैदा होता है। वैकुंठ में क्या है? जो सुख है प्रकृति का सुख है, त्रिगुणात्मक सुख है। अंतर केवल इतना ही है कि हम लोगों की तरह वहाँ रोटी दाल चावल खाना नहीं पड़ता। स्थूल शरीर नहीं है, सूक्ष्म शरीर है। सूक्ष्म शरीर को अन्न जल की कोई आवश्यकता नहीं होती, न भूख है न प्यास है, न बुढ़ापा है न मृत्यु है। हाँ, सभी इंद्रियों के सुख हैं, त्वचा का सुख है, जीवा का सुख है, आंखों का सुख है, सब जो सुख चाहेंगे सब मिलेगा, लेकिन वहां बुढ़ापा नहीं है, मृत्यु नहीं है, बस प्रकृति का ही सुख भोगते रहिए। आप माया में जो सुख ले रहे हैं इससे लाखों गुना सुख वैकुंठ में है, फिर भी वो प्रकृति का सुख है। इसके परे अनंत सुख कहाँ है? बेहद में। और बेहद से भी अनंत सुख कहाँ मिलेगा? परमधाम में। वाणी हमको ये बता रही है, लेकिन हम सुंदर साथ पढ़ते तो हैं, जानते भी हैं, लेकिन हमें जो भवरोग का नशा एक लग चुका है, यह नशा हमें आत्मरोग की तरफ बढ़ने नहीं देता। वाणी में आप गाते भी हैं, कई कोट राज वैकुंठ के न आवे इतके खिन समान, न आवे इतके खिन समान। राज्य के एक पल के दीदार में इतना आनंद मिल जाएगा कि उसके सामने करोड़ों वैकुंठ के राज फीके हैं। अब देखिए, लेकिन वह सुख कैसे मिलेगा? आपने बड़े बड़े परमहंसों की जीवनी देखी है। परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी को देखा होगा, आप लोगों ने नहीं देखा है।
बाबा दयाराम को देखिए, गोपाल मणि जी को देखिए, एक बार के बैठे बैठे महीनों बैठे रहते थे, लंबी लंबी समाधियाँ लगाते थे। सुंदर साथ में एक भ्रांति है। सुंदर साथ ये कहने लगता है कि चितवनी में क्या रखा है, हम किसी भी तरह से रिझा सकते हैं, हम चर्चने याद कर लेते हैं, सेवा पूजा कर लेते हैं, इससे भी तो राज जी रिझ सकते हैं, हम चलते फिरते चितवनी कर लेते हैं, कोई बैठ कर ही करना जरूरी है। ये सच बात है। आप राज्य के लिए ही सब कुछ करते हैं, आप तारतम्य पढ़ते हैं राज्य के लिए, परिक्रमा करते हैं राज्य के लिए करते हैं, चर्चनी याद करते हैं राज्य के लिए करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन सबका स्तर अलग है। नर्सरी की क्लास में जो बच्चा जाता है वो भी कहता है कि मैं पढ़ता हूँ, मिडिल क्लास वाला भी कहता है कि मैं पढ़ता हूँ, कॉलेज वाला भी कहता है कि मैं पढ़ता हूँ, और आईएएस की जो परीक्षा पास करता है वो भी पढ़ाई ही करता है, लेकिन सबका स्तर तो अलग अलग है। इंटर पास करने वाला सोचे कि मैं आईएएस बन जाऊं, कहां से बन पाएगा? जो चितवनी का अर्थ है, जो आप शरीर से इंद्रियों से कर रहे हैं, आप तारतम्य महामंत्र का पाठ कर रहे हैं, परिक्रमा कर रहे हैं, मुख से बोलकर कुछ भी कर रहे हैं, वो राज्य के लिए ही है। लेकिन यदि आपको लगता है कि साक्षात इन नयनों से, आंखों से तो आप देख नहीं सकते, क्योंकि इंद्रियां माया के दृश्यों को देखती हैं। हाँ, उस समय जब प्रत्यक्ष लीला चल रही होती है, जब श्री जी चर्चा कर रहे होते हैं, तो सबको परम धाम का युगल स्वरूप साक्षात दिखाई देता है। जब सतगुरु धनी श्री देवचंद जी चर्चा करते थे तो सबको श्री कृष्ण जी के रूप में राज्य दर्शन देते हैं, ब्रजराज की लीला प्रत्यक्ष दिखाई देती है। उस समय सुंदर साथ बिना चितवनी किए इन नयनों से उस लीला को देखता था, युगल स्वरूप को देखता था, ब्रजराज के श्री कृष्ण को देखता था, अरब वाले स्वरूप को देखता था, सतगुरु धनी श्री देवचंद जी को देख सकता था। लेकिन छठे दिन की लीला में तो अब वो वह लीला बंद है। आपको अपनी आत्मा की जागृत भी करनी है, तो कैसे करना होगा? आपको चितवनी का सहारा लेना पड़ेगा। बाहर की आंखें जब बंद करते हैं तो अंदर की आंखें तभी खुलेगी। अंतर के पट तब खुले जब बाहर के हो बंद। ये जितना बाह्य जगत है वह सारा बाह्य जगत आपके मन में समाया हुआ है। इस जन्म का नहीं, करोड़ों जन्मों का। इस जन्म में आप जब आंखें खोलते हैं तो बाहर के संसार को देखते हैं, लेकिन इसके पहले लाखों बार आप पैदा हो चुके हैं, लाखों बार आप शरीर छोड़ चुके हैं। उन लाखों जन्मों के सारे संस्कार को आपने चित्त में बसा रखा है।
आपका जो अंतःकरण है, जिसमें चित्त है, मन है, बुद्धि है, अहंकार है, उसमें संसार का बीज है। आँखें आप बंद कर लेते हैं कि चितौनी करनी है तो जो अंतर का जगत है, संसार है, वो उभरना शुरू होता है। विचारों के प्रवाह आने लगते हैं, मन भागने लगता है। यदि तमोगुण, रजोगुण की प्रबलता होती है तो मन और तेज़ी से भागने लगता है, क्योंकि वो चंचल हो जाता है। इसलिए मैं सुंदर साथ को एक कष्ट देता हूँ कि सुंदर साथ जी, जब तक आपका हार सात्विक नहीं होगा, आपकी बुद्धि सात्विक नहीं हो सकती। यदि आपकी बुद्धि सात्विक नहीं होगी तो आपका मन सात्विक नहीं होगा। आप बैठेंगे तो लेकिन मन भागता रहेगा। लेकिन मेरा सहारा कहा एक तरफ़, लेकिन जब सामने प्याज के पकौड़े देखते हैं तो मुँह में पानी आ जाता है, कौन छोड़ेगा? मेरे कहने का असर क्या है? यदि आप आत्मरोग की दवा चाहते हैं, आत्मरोग मिट जाए, आत्मरोग कैसे मिटेगा? ए रोग क्यों ए ना मिटे, जोलो ना देखे मुख ब्रह्म। बिना प्रीतम का दीदार किए ये रोग मिटने वाला नहीं है। ये पूजा पाठ से नहीं मिटेगा, परिक्रमा से नहीं मिटेगा। लेकिन पहले तो कोई चाहता ही नहीं कि आत्म रोग पैदा हो। आत्म रोग पैदा होना सौभाग्य की बात है। प्रेम का रोगी होना सौभाग्य की बात है, विरह का रोग लग जाना सौभाग्य की बात है, किसी बिरले को नसीब होता है। या तो दुनिया तो क्या है, पट फेर खाई चिकना हेम जवेर सिंगार हक लज्जत तई मोमनो चिंतो नहीं करे मुर्दा। खाना पीना मस्ती रहना ये तो संसार का जीवन, ये तो भवरोग है। जिस माया में शांति नहीं उस माया से हम शांति चाहते हैं। जो प्रकृति माया है नहीं उस प्रकृति से हम शाश्वत सुख चाहते हैं। जो रिश्ते हमारे है नहीं उनसे हम शाश्वत प्रेम चाहते हैं, कहाँ से संभव है? हमारा किसी से विवाह हो जाता है, किसी लड़की का लड़के से, लड़के का लड़की से, तो क्या समझते हैं हम एक दूसरे के बिना जी नहीं सकते। पता नहीं कौन कितने जन्मों में किसका पिता रह चुका है और वो पुत्र बनता है, पुत्र जो है दादा बन जाता है, दादा जो है पोता बन जाता है। ये तो अपने अपने संस्कारों के द्वारा घर का कोई व्यक्ति दादा हो गया, उम्र गुजर गई, मर गया, शरीर छूटा और उसी घर में पोते के रूप में आ जाता है। खिलाने वाले तो सोचेंगे कि हम तो अपने पोते को खिला रहे हैं, उनको पता नहीं कि जो घर में दादाजी कहला रहे थे वही इस घर में पोता के रूप में आ गए। ये माया की दुनिया है। जो नहीं है उसको दुनिया कहती है कि है, जो अखंड अक्षरातीत है उसको दुनिया कहती है कि पता नहीं राजी होंगे कि नहीं होंगे, मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। ये भवरोग और आत्मरोग दोनों में अंतर है। देखो ये गुण भव औषधि, भवरोग की दवा क्या है? ये तारतम वाणी।
भवरोग मिटेगा तो क्या होगा? आत्म रोग होगा। भवरोग मिटेगा तो अखंड मुक्ति मिलेगी। लेकिन आत्मरोग तभी मिटेगा आत्म, जैसे देखिए शब्द वही है, इसको अर्थ में कैसे लाएँगे? जैसे हृदय को पीड़ा कब होती है? दो तरह से, या तो बहुत दुख हो जाए, हृदय कब टूटता है? बोलचाल की भाषा में कहते हैं ना कि दिल टूट जाना। अटैक कब आता है? या तो किसी को बहुत खुशी वाली बात समझा दी जाए जिसका बोझ दिल न सहन कर सकिए, या कोई बहुत दुख वाली बात समझा दी जाए तो भी उसका, उसको दिल सहन नहीं कर पाए, तो उसको क्या कहते हैं? उनका हृदय असफल हो गया, दिल टूट गया। जैसे कोई बहुत कटु शब्द बोल देता है तो भी हृदय टुकड़े टुकड़े हो जाता है, और कोई इतना प्रेम से बोले कि हृदय लुट जाए उस पर तो भी कहते हैं कि इन्होंने तो मेरा हृदय टुकड़े टुकड़े कर दिया। प्रेम बाण तो ऐसे लगते हैं, अंक होते हैं टुक टुक, और कटु बाण भी तो जब लगते हैं तो भी हृदय टुकड़े टुकड़े होते हैं, लेकिन वो घृणा के रूप में टुकड़े टुकड़े होता है और एक प्रेम के रूप में टुकड़े टुकड़े होता है। भवरोग में संसार डूबा जा रहा है। आत्मरोग देने वाली ये परमधाम की वाणी है। और महामती जी ने पुकार पुकार कर कहा है, सखीरी आत्म रोग बुरो लगियो या को दारू न मिले तभी। मैं अभी वही प्रसंग कर रहा था। आप सोचेंगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? जब तक आपका शरीर स्थिर नहीं होगा। बहनें इस आलस्य से बचने के लिए बहाना कर देती हैं अधिकतर कि हम तो चलते फिरते चितवनी कर लेते हैं, हमें बैठने की जरूरत नहीं है। इससे नुकसान आपको होगा। अध्यात्म में ऐसा नहीं चलता। भौतिक जगत में आप नए नए प्रयोग कर लेंगे कि आपको ये दवा सूट नहीं करती, हम नई दवा का आविष्कार कर लेते हैं, हम ऐसा कर देंगे। अध्यात्म में ऐसा नहीं होता। अध्यात्म में जो कहा गया आप कीजिए, तब आपको फल मिलेगा, नहीं तो संसार में भटकते रहिए। जब तक शरीर से आप परे नहीं होंगे, मन बुद्धि से परे नहीं होंगे, जब तक आपके अंदर विचारों का प्रवाह चल रहा है तब तक ये तो मन बुद्धि का खेल है, वो परम तत्व नहीं है। जैसे पूरी चर्चनी आप याद कर लीजिए, पूरा सागर ग्रंथ याद कर लीजिए, पूरा श्रृंगार ग्रंथ याद कर लीजिए, तो क्या होगा? आप उसको कह सकते हैं, व्याख्या कर सकते हैं। आप श्रृंगार को याद कर उन्हीं भावों में खोए रहिए, तो इसको क्या कहेंगे? भावों में डूबना, इसको कहते हैं भावलीन योग। ये दर्शन नहीं है। जब आप किसी को याद करते हैं तो ऐसा लगता है कि वो सामने आ गया है। भावलीनता में बस इतना ही सुख है।
आप किसी की स्मृति में रहते हैं जिसे आपको बहुत लगाव है, तो हर पल आप उसको अनुभव करते हैं। तो आप भी कहते हैं कि हम राज्य के में खोए रहते हैं, राज्य का अनुभव करते हैं, तो ये दर्शन नहीं है, ये आत्मा की जागृति नहीं है। आत्मा की जागृति क्या है? आपका मन सोचना विचारना बंद कर दे, आपकी बुद्धि विवेचना करना बंद कर दे, आपको अपने शरीर का आभास न रहे, आपको अपने नाम के बारे में पता न चले, आपकी अंतर्दृष्टि साक्षात देखने लगे। जैसे निद्रा में आपको सपना आ जाता है, आप दूसरा दृश्य देख रहे होते हैं, आप स्वयं को भूले रहते हैं, उसी तरह से जागृति में ऐसा बन जाए कि आप अपने शरीर को भूल जाएं और आप परात्म के भाव में राज्य को साक्षात देखने लगे, इसको कहते हैं दर्शन। और इसको पाने के लिए तो हिलना डुलना बंद करना पड़ेगा। देवचंद जी भोग लगा रहे होते हैं घुगनी का, चितवनी में उनकी सुरता पहुंच जाती है और चितवनी में देखते हैं कि मैं अखंड ब्रज में पहुंच गया हूं, श्री कृष्ण जी के साथ एक पत्तल में मैं खा रहा हूं। अपने को राधिका मानकर जरा सा हाथ हिल जाता है खाने के भाव में, सुरता टूट जाती है, दर्शन बंद होता है। तो आप और मैं देवचंद जी से बड़े तो नहीं हो सकते। उस तन में श्यामा जी हैं, श्यामा जी का जरा सा हाथ हिलता है जिस तन में है तो उनको दर्शन बंद हो सकता है। तो आप चलते फिरते परमधाम के पच्चीस पक्ष कहाँ से देख सकते हैं, राज्य को कैसे देख सकते हैं? लेकिन दुर्भाग्य है कि कुछ सुंदर साथ ऐसी व्याख्या करने लगते हैं कि चितवनी ही कोई जरूरी थोड़े है, हम ऐसे भी दर्शन कर सकते हैं। तो इस भ्रम में न रहें, सबसे ज्यादा नुकसान उनका होगा और वो अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारते हैं। चौदह भवन में न पाइए सो हुआ तबीब। आत्मरोग की दवा किसके पास है? केवल प्राणेश्वर अक्षरातीत के पास। चौदह लोक लोकों में इस रोग का कोई इलाज नहीं है, क्योंकि इस रोग को मिटाने के लिए जो दवा बनती है किससे बनती है? तारतम वाणी के प्रकाश से। यह तारतम वाणी आपको विश्वास दिलाएगी कि मैं परम धाम की आत्मा हूं। यह तारतम वाणी विश्वास दिलाएगी कि जो प्राणेश्वर अक्षरातीत है मेरे प्राण की नली से भी निकट है। यह तारतम वाणी आपको आस्था दिलाएगी, क्यों रहे दीदार बिन प्राण। आज हमारा सारा समाज अज्ञानता के अंधकार में क्यों भटक रहा है? तारतम वाणी का चिंतन हट गया। आज बड़े बड़े मंदिर तो बनते हैं, लेकिन मंदिर सूने रहते हैं। हमारे चार सौ मंदिर केवल हमारे ही नहीं, हिंदू समाज के जितने भी मंदिर हैं, क्या होता है? केवल प्रसाद चढ़ाई जाती है, पुजारी जी प्रसाद देंगे, हिंदू जनता जाती है, अपने इष्ट को प्रसाद चढ़ाती है, मन्नत मांगती है, घर आ जाती है।
किसी मंदिर से न ज्ञान का प्रकाश मिलता है, न ध्यान का मार्ग बताया जाता है। समाज को सत्य मार्ग पर लाने के लिए आवश्यक है कि हर मंदिर में पुस्तकालय हो, हर मंदिर के साथ जुड़ा हुआ कोई ध्यान कक्ष हो जहाँ जा करके कोई ध्यान हो कर सके। हर मंदिर में जो भी पुजारी रहते हों, महात्मा रहते हों, उनको कुछ ज्ञान का प्रकाश करना चाहिए, तब जागृति फैलेगी समस्त संसार में। सोमनाथ का मंदिर भी तो था, एक हजार केवल पंडित थे वहां पूजा करने के लिए, और शिवलिंग को ही साक्षात परमात्मा मानकर बैठे थे। हीरे मोतियों से जड़ा हुआ था शिवलिंग। लेकिन क्या हुआ, महमूद गजनवी आता है, गदा की मार से शिवलिंग को तोड़ता है, न जाने कितने दर्जनों ऊंटों पर लाद कर हीरे मोती सारे जेवरात ले जाता है। एक भी विद्वान नहीं था वहां, एक भी योगी नहीं था, महात्मा नहीं था। इससे वहां के थंबे भी सोने के थे। हम तो थो, थोड़ा सा सोने का कलश चढ़ा लेते हैं तो सोचते हैं कि हमने इतना बड़ा काम कर दिया। सोमनाथ इतना भव्य मंदिर, और मथुरा में न जाने कितने बड़े बड़े भव्य मंदिर थे, जिसको मुसल, मुस्लिम आक्रांताओं ने कहा है कि मनुष्य तो इन मंदिरों को बना ही नहीं सकता। आप सोचिए, इतने सुंदर मंदिरों में भी परमात्मा के चरण कमल नहीं पड़े। परमात्मा कहाँ आएगा? जहां शुद्ध ज्ञान होगा, हृदय में प्रेम होगा। परमात्मा ने हर प्राणी के अंदर अपना मंदिर बना रखा है। अरे तुम्हारा मेरा दिल है, इताई करो आराम। उस प्रीतम को यदि पाना है तो पांच चीजें चाहिए। ईमान, वह आएगा वाणी से। वाणी का ज्ञान यदि नहीं है तो आप में ईमान नहीं आएगा। दूसरी चीज है इश्क। प्रेम के बिना दीदार नहीं हो सकता। लियाओ प्यार करो दीदार, इस वाक्य को रट लीजिए। यदि आपके पास प्रेम नहीं है तो आप करोड़ बार भी तारतम का जप करेंगे, राज्य मिलने वाले नहीं है। चितवनी भी कीजिए, प्रेम की चितवनी कीजिए, शुष्क हृदय से की गई चितवनी से कुछ भी लाभ नहीं है। इश्क, ईमान, शुक्र, हर पल राज्य को धन्यवाद दीजिए। जिस हाल में आपने रखा है मैं ठीक हूं, इसको कहते हैं समर्पण। आप रोते क्यों हैं, दुखी क्यों होते हैं? क्योंकि आपने समर्पण नहीं किया। जिस दिन समर्पण हो जाएगा उस दिन आप कोई गिले शिकवा नहीं करेंगे। सीता ने कभी राम से कोई शिकायत की कि भगवान मैं जंगल में कैसे रह सकती हूँ, मैं साड़ियों का गट्ठर ले चलती हूँ, इतना पैसे लेकर चलती हूँ? नहीं, संन्यासी हैं। संन्यास वेश में भगवान राम को वन में जाना पड़ता है। सीता एक तिनका भी लेकर नहीं जाती। गरीबी, विनम्रता, सब्र, संतोष, चीज, पांच चीजों को अपने जीवन में लाइए। ये पांचों औषधियां आपको यहीं बैठे बैठे परम धाम का साक्षात्कार करेंगी। इतनी बैठे घर जागे धाम की स्थिति तब पूरी होगी। इसलिए आवश्यकता है कि हर सुंदर साथ तारतम वाणी का चिंतन करें।
जब आप वाणी का चिंतन करेंगे तो आपको लगेगा कि आत्म सौनी एक दिशे जुजवी दिशे देह। हमारे शरीर अलग अलग हैं, लेकिन सबके अंदर परम धाम की आत्मा है। आज सुंदर साथ आपस में कितना घृणा द्वेष का शिकार करता है। वह क्षेत्र के नाम पर लड़ता है, जाति के नाम पर लड़ता है, कुल खानदान के नाम पर लड़ता है, विद्युता के नाम पर लड़ता है। मुझे वाणी ज़्यादा आती है, आपको कम आती है, मैं गरीब हूँ, आप धनवान हो, रूप रंग के आधार पर लड़ता है। जब आपकी दृष्टि खुल जाएगी, सबके अंदर परम धाम की एक चेतना को देखेंगे तो आपके जीवन जीवन की शैली ही अलग हो जाएगी। इसलिए ज्ञान का प्रकाश आवश्यक है और यह कोई बौद्धिक ज्ञान नहीं है, किसी व्यक्ति की रचना नहीं है। तारतम वाणी के लाया हृदय बैठ साक्षात, स्वयं अक्षरातीत ने परमधाम की इस वाणी को कहा है। महामती जी ने पहले ही कह दिया कि आत्म रोग का सो कहिए जिन पीठ दई पर आत्म। आत्मरोग क्या है? परात्म से पीठ देना। परात्म से पीठ देकर हमारी आत्मा जीव पर बैठकर जीव भाव को प्राप्त हो गई है। आत्म रोग का सो कहिए जिन पीठ दई परात्म, ए रोग क्यों ए ना मिटे जो लो ना देखे मुख ब्रह्म। रोग मिटे कैसे? परात्म का जो स्वरूप है उसका प्रतिबिंब आत्मा के रूप में है, लेकिन आत्मा अपने परात्म के स्वरूप को नहीं देख रही है, अपने स्वरूप को नहीं देख रही है। जीव ने जो मिट्टी का ये तन धारण किया है इसको देख रही है कि मैं ये शरीर हूं, मेरा ये रूप रंग है। ये शरीर बूढ़ा होता है तो लगता क्या है, हम बूढ़े हो गए। जब इस शरीर से दृष्टि हट जाए और आत्मा परा जीव भाव को भी छोड़ दे, मैं शरीर नहीं हूं, इंद्रिया नहीं, अंतःकरण नहीं हूं, परात्म का श्रृंगार सज ले कि मैं न चालीस साल के हूं, न अस्सी साल के हूं, न मैं स्त्री हूं, न पुरुष हूं, मैं शुद्ध श्यामा जी स्वरूपा हूं। यह है परात्म का श्रृंगार सजना। पहले जो हमने भूल की, आत्म रोग का सो कहिए जिन पीठ दई परात्म। जिन ब्रह्मात्माओं ने परात्म को पीठ देकर इस माया के खेल में तन धारण किया है, उनके अंदर जो आत्म रोग पैदा होता है वो क्या है? ये अर्थ होगा। ये अर्थ नहीं होगा कि आत्म रोग किसको कहते हैं जिन्होंने परात्म को पीठ दी है। ये तो शब्दों का चरण चरण का अर्थ होगा। अर्थ करते समय एक एक चरण के शब्दार्थ की अपेक्षा प्रसंग के अनुकूल रखकर ध्यान भावार्थ होता है। आत्म रोग का सो कहिए जिन पीठ दई परात्म, जिन्होंने परात्म को पीठ देकर इस माया में के खेल को देखा है, उन्हीं के अंदर आत्मरोग पैदा होता है। और आत्मरोग किसको कहते हैं? कि आत्मा अपने प्राणेश्वर से मिलने की जब चाहत रखने लगती है तो ये कहा जाता है कि अब आत्मा में प्रीतम को पाने की प्रवृत्ति पैदा हो गई है और इसको कहते हैं प्रेम रोग और इसको कहेंगे आत्म रोग। क्योंकि आत्मा को क्या रोग लगा है? प्रेम रोग लगा है, चाहत का रोग लगा है, दीदार का रोग लगा है। तो दुनिया की भाषा में प्रेम, दीदार और चाहत को हटा दिया गया है और रोग शब्द जोड़ दिया गया है तो उसको कहते हैं आत्म रोग। ये तो रोग तो किसी के लिए भी घातक है, बुखार का रोग होगा तो आपका शरीर जर्जर हो जाएगा, तो आत्म का रोग होगा तो क्या आत्म जर्जर हो जाएगी? ऐसा नहीं है। आत्मा प्रीतम को पाने की जो चाहत रखती है उसको यहाँ रोग कहा गया है, क्योंकि संसार में जो चाहत रखता है, संसार की चाहत को यदि भव रोग कहते हैं तो आत्मा अपने मूल परात्म के स्वरूप से प्रीतम को पाना चाहती है, इसलिए उसको आत्म का प्रेम रोग कहेंगे और संक्षेप में आत्म रोग कहते हैं। राज्य करे सब सुंदर साथ को यह रोग लग जाए और सभी राज्य को पाने की तरफ कदम बढ़ाए, लेकिन ये तभी होगा जब कर्मकांड के कुछ बंधनों को तोड़ा जाए। सब सुंदर साथ सोचते हैं कि चितवनी में बहुत कष्ट होता है, वाणी चिंतन में बहुत कष्ट होता है, लेकिन ये कष्ट नहीं, इससे आनंद इस सृष्टि में कोई भी नहीं है। आपको भारत का प्रधानमंत्री बना दिया जाए, सारी पृथ्वी का राज दे दिया जाए, सारे वैकुंठ का स्वामी आपको बना दिया जाए, तो भी इतना सुख नहीं जितना राज्य के पल के दीदार में होता है। इसलिए आप 24 घंटे प्रतिदिन पाते हैं, एक घंटे तो अपने आराध्य के लिए रखिए, एक घंटे चितवनी के लिए रखिए, एक घंटे वाणी चिंतन के लिए रखिए। फिर देखिए आपकी आत्मा में जो आपका प्रीतम बसता है, आपसे कितना प्रेम करता है, उसके अनंत सौंदर्य को देखिए, अनंत आनंद को देखिए, इसी में मानव जीवन की सार्थकता है। आज तो कार्यक्रम का दूसरा दिन है, ये बहुत अच्छा रहा, सब सुंदर साथ जितने पधारे, और मैं आशा करूंगा कि पूरे गुजरात क्या पूरे देश में वाणी की गूंज उठे, सब सुंदर साथ समझें कि वाणी के ज्ञान की महत्ता क्या है और चितवनी की महत्ता क्या है। वैसे तो हमारा समाज भटक रहा है, हमारे समाज का ही एक वर्ग ऐसा भी है जो केवल नाच कूद चाहता है, भागवत की कथाएं चाहता है। पंद्रह पंद्रह मिनट के प्रवचन होते हैं, कोई आध्यात्मिक मार्ग निर्देशन नहीं होता। केवल तारतम्य के नाम पर समाज लड़ रहा है। तारतम्य मंत्र का जपना तो एक नर्सरी क्लास की शिक्षा है, जिसको जो नाम से जपना हो जपे। मेरे पास तो तारतम्य जप करने के लिए समय ही नहीं होता, इसलिए आज समाज को उस कर्मकांड में पड़ने की जरूरत नहीं है। तारतम्य के जप से परे उठिए, साक्षात अपने आराध्य को देखिए, जो किसी नाम की परिधि में नहीं आता है। इसलिए सभी विवादों से परे होकर यदि आप तारतम्य वाणी को अपने हृदय में हृदयंगम करेंगे तो एक ही बात आएगी, ये मूल मिला हुआ अपना नज़र दीजिए, पलक न पीछे फेरिए, जो इस अंग भजन। Pranam Ji.